Morning students. How are you? I hope you will be fine. I am also fine. और आप अपनी सेफ्टी का भी सेफ्टी भी पूरी रख रहे होंगे। ठीक है बेटा? ये आपकी grammar की बुक है इंग्लिश की। ये वाली सब निकाल लो। निकाल ली सबने। अब इसको ओपन करेंगे। Open it open it lesson two निकालेंगे। ठीक है? लेसन वन मैंने आज करवाया था ना। आ, अब हम करेंगे लेसन कल करवाया था ना आज हम करेंगे लेसन टू। लेसन टू क्या है? namingwords. क्या है lesson two? Naming word. Chapter का नाम है namingwords. नेमिंग मतलब नामकरण शब्द। ठीक है? पहले हम डेट डालेंगे। कितनी डेट है आज? Four May two thousand twenty one. और डे क्या है आज? ट्यूसडे। ठीक है, आज डे है ट्यूसडे। आप सबने लिखना है। ओके बेटा, अब हम स्टार्ट करते हैं naming word. Word that name a person, P E R S O N, person, P L A C, person मतलब किसी का, आ, किसी का भी नाम, जैसे आपका नाम हो गया, मेरा नाम हो गया, या आपकी मम्मी का नाम हो गया, पापा का नाम हो गया, ठीक है। P L A C E place, place मतलब जगह, किसी जगह का नाम, ठीक है। A N I M A L animal, animal मतलब जानवर, और T H I N G thing, thing मतलब चीज़। Are called naming, N A M I N G naming words, W O R D S words मतलब आ, वो वर्ड्स, वो वर्ड्स दैट नेम, जिस जिस वर्ड से हम नेम देते हैं किसी पर्सन को, पर्सन को, प्लेस जगह को, एनिमल को और चीज़ को, उसे हम कहते हैं namingwords. नेमिंग मतलब नामकरण, ठीक है, नामकरण मतलब किसी का भी नाम हो ना, उसको हम namingwords कहते हैं। जैसे पर्सन क्या हो गए, जैसे ये है, ये अंकल है ना, ये डॉक्टर है, है ना, ठीक है। जैसे आपके मम्मा हो गए, पापा हो गए, भाई हो गए, बहन हो गए, चाचा चाची, ये सब मतलब इनके सबके नाम, जैसे आपकी टीचर का नाम, ठीक है। और ये एनिमल्स, एनिमल्स का नाम, उसको भी हम namingwords कहते हैं। किसी जगह का नाम, प्लेस मतलब किसी जगह का नाम, उसको भी हम namingwords कहते हैं। किसी चीज़ का नाम, उसको भी हम namingwords कहते हैं, है ना।
और अब आ गया, अभी इन सब के बारे में मैं आपको पढ़ाऊँगी। पर्सन, एनिमल्स, प्लेस और थिंग्स कैसे है नेमिंग वर्ड। अब देखो, नेम ऑफ पर्सन। अब जो पर्सन्स के नेम होते हैं उसको भी हम नेमिंग वर्ड कहते हैं, बताया ना आपको। जैसे ये क्या है, कॉबलर। कॉबलर कौन होते हैं? मोची। मोची कौन होते हैं? जो जूते वगैरह, जूते चप्पल ठीक करते हैं, उनको हम मोची कहते हैं। कॉबलर मतलब मोची, ठीक है, मोची। ओके, स्वीपर। स्वीपर आपको पता ही है कौन होते हैं, जो सड़क साफ करते हैं, है ना, हमारी बाहर सड़क साफ करते हैं, उनको हम, जो कचरा साफ करते हैं उसको हम स्वीपर कहते हैं, ठीक है। और ये कौन है? टीचर। जैसे मैं आपकी टीचर हूँ, है ना, ऐसे ये टीचर है, बोर्ड पे पढ़ा रही हैं, इसको हम क्या कहते हैं? टीचर। ये भी नेमिंग वर्ड हो गया। इसको हम स्वीपर कहते हैं, ये भी नेमिंग वर्ड हो गया पर्सन का, और ये भी नेमिंग वर्ड हो गया। हम इसको देख के बोलेंगे ना कि ये मोची है, कॉबलर है, है ना, ये जो काम करता है, ये स्वीपर है, सफाई करने वाला, इसको हम स्वीपर कहते हैं, है ना। और ये टीचर है, आपको हम कौन पढ़ाता है, आप क्या बताते हो, यही बताते हो ना कि टीचर पढ़ाते हैं मुझे। और ये कौन है? बार्बर। बार्बर क्या होता है? नाई। बार्बर होता है नाई, ठीक है, जो बाल काटता है, ठीक है। जब आप कहते हो आ, मम्मा मुझे बाल कटवाने जाना है, बार्बर के पास ले चलो, है ना, यही बता के लेके जाते हो ना, तो ये भी क्या हो गया? नेमिंग वर्ड। नेक्स्ट पेज निकालेंगे, अब आ गया प्लेस, ठीक है। नेम ऑफ प्लेस, प्लेस मतलब जगह, जो जगह के नेम होते हैं, ठीक है। अब जैसे ये क्या है? माउंटेन। माउंटेन मतलब पहाड़, आप इनको पहाड़ ही बोलोगे ना, क्या नाम है इनके, पहाड़ों को पहाड़ बोलेंगे, है ना। आप बोलोगे मम्मा मुझे पहाड़ देखने जाना है, है ना, ऐसे पहाड़, ये भी एक नाम हो गया, ठीक है। आप जैसे ये, आप पढ़ने कहाँ जाते हो? स्कूल में। कहाँ जाते हो? स्कूल में, है ना। आपकी मम्मा बोलती है ना, चलो स्कूल जाओ बेटा, बोलते हो ना, बोलती है ना मम्मा आपको स्कूल के लिए तैयार हो जाओ। ये थोड़ा ना बोलती है कि आ, खेलने के लिए खेल के मैदान में पढ़ने जाओ, ऐसे थोड़ा ना बोलेंगे आपको, स्कूल में ही बोलेंगे ना पढ़ने के लिए जाने के लिए। अब ये जैसे, अब ये क्या है? पोस्ट ऑफिस। पोस्ट ऑफिस मतलब डाक खाना, ठीक है, डाक घर, जहाँ हम अब लेटर पोस्ट करने जाते हैं। जो लेटर हम डालते हैं फिर वो जहाँ आपने भेजना होता है लेटर वहाँ जाता है, तो हम इसको पोस्ट ऑफिस कहते हैं ना, ये भी नाम ही है, है ना, जगह का नाम है ये। स्कूल भी प्लेस का नाम है, ठीक है। और ज़ू, ज़ू भी आपको पता है चिड़ियाघर, आप बोलते हो ना, चलो चिड़ियाघर चलते हैं, मम्मा जू घूमने चलते हैं चिड़ियाघर, ठीक है? ये भी एक जगह का नाम है, ये भी प्लेस है माउंटेन, ठीक है? ये भी माउंटेन भी प्लेस है, स्कूल भी प्लेस है, ठीक है? पोस्ट ऑफ़िस भी प्लेस है, जू भी प्लेस है। अब आ गया name of animals and birds. अब एनिमल्स और बर्ड्स, आप किसी एनिमल्स के बारे में बताते हो तो आप बताते हो ना कि ये कौन सा एनिमल है। आप कहते हो, जैसे आप घूमने जाते हो, आप कहते हो मम्मा मुझे हॉर्स राइड करना है। हॉर्स राइड मतलब घोड़े की पीठ पे बैठकर राइड करना है, ठीक है? तो घोड़ा बोलोगे ना उसको आप, है ना? उसका एनिमल का नाम क्या है? हॉर्स। और ये क्या है? चीता, टाइगर। इसको टाइगर ही बोलेंगे ना जो इसका नेम है। ये क्या है? हॉर्स, घोड़ा। ये क्या है? पीकॉक। पीकॉक क्या होता है? मोर। पता है ना आपको पीकॉक क्या होता है? मोर, ठीक है। क्रो, क्रो भी आपको पता है, कौवा, है ना, ब्लैक कलर का होता है, कहाँ कहाँ करता है जो, है ना। और घोड़ा, ये सबके नाम है। आप इनके नाम बोलते हो तभी आपको पता लगता है ना कि ये घोड़ा है, ये मोर है, ये टाइगर है। एनिमल्स और बर्ड्स के नेम, ये क्रो है, ये पिजन है, ये स्पैरो है, है ना, ये लॉयन है, ये स्नेक है। आप बोलते हो ना, तभी तो हमें पता लगता है कि ये कौन सा एनिमल है। चीता, बहुत सारे मतलब ऐसे एनिमल्स के नेम होते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट पेज निकालेंगे, नेक्स्ट पेज निकालो। अब आ गया नेम्स ऑफ थिंग्स। थिंग्स क्या होते हैं? चीज़ें, चीज़ें, चीज, चीज़ों को थिंग्स कहते हैं। जैसे चेयर, चेयर को थिंग्स कहते हैं, जिसमें जान नहीं होती है उनको हम आ, मतलब चीज़ों को हम थिंग्स कहते हैं, ठीक है। जैसे क्या है, ये चेयर है, ठीक है, ये बस है, ये ट्री है, ये पेन है, ये बॉल है, है ना। तो ये क्या है? थिंग्स सभी। ये भी ने, नेम है ना इनके सबके। आप कहते हो चेयर है, मुझे चेयर ला दो, मैं स्कूल बस से जाऊंगा, बस से जाते हो, है ना। मैं पेड़ आ, के पास खेलूंगा, ऐसे बोलोगे ना आप। मैं पेन से लिखूंगा, पेन, पेन बोलोगे ना। अगर आपको पेन चाहिए तो पेन बोलोगे, पेंसिल चाहिए तो पेंसिल बोलोगे, है ना। जैसे मैं बॉल के साथ खेलूंगा, आप बॉल ही बोलोगे ना, है ना। जैसे आप फुटबॉल के साथ खेलना चाहोगे तो आप बोलोगे फुटबॉल के साथ खेलूंगा। आप बोलोगे मुझे बैट बॉल के साथ खेलना है तो आप बैट बॉल लोगे, बैट, बैट भी ना नेम हो गया, है ना। ऐसे नेम होते हैं। अब आ गया match the name of person to the correct picture.
One has done for you मतलब आपको क्या करना है, आपको पर्सन दिए हुए हैं, ठीक है? ये सब पर्सन दिए हुए हैं, आपको सही जगह मैच करना है, ठीक है? जो जिसका नेम है, जैसे क्लाउन क्या होता है? जोकर। क्लाउन मतलब जोकर। देखो यहाँ पे जोकर कहाँ पे है? ये रहा, है ना? तो हम इसके साथ मैच कर देंगे। ये क्या है? पुलिसमैन, पुलिस वाला। पुलिस वाला कौन है? ये रहा, जिसके हाथ में स्टिक है, डंडा है, उसके साथ मैच कर देंगे। ये वैसे करा हुआ है आपका मैच। नर्स, नर्स पता है ना आपको कौन सी होती है जो हॉस्पिटल में इलाज करती है, है ना, पेशेंट्स का, मरीजों का। तो कहाँ है नर्स? ये रही, तो इसके साथ इसको मैच कर देंगे। पोस्टमैन, पोस्टमैन जो लेटर देने आता है, तो कौन है? ये रहा, तो इसके साथ मैच कर देंगे। इसका नेम है ना। गार्डनर, गार्डनर मतलब माली, गार्डनर मतलब माली, ठीक है। माली कहाँ पे है? ये रहा, देखो पानी दे रहा है ना पौधों को, इसके साथ मैच कर देंगे, ठीक है बेटा। ये ऐसे करना है, मैं आपको ये पिक्चर बाद में क्लिक करके दे दूंगी, आप कर लेना। अब आ गया नेक्स्ट, फिल करेंगे ये वाला। Filling the blanks with the missing letter to complete the namingwords, मतलब आपको फिल अप ये पिक्चर देख के इसको फिल करना है और नेमिंग वर्ड कंप्लीट करना है। जैसे ये लकड़ी वाला काम करता है, इसको हम क्या कहते हैं? कारपेंटर, है ना, इसको हम कहते हैं कारपेंटर। कारपेंटर के स्पेलिंग क्या आते हैं? पहले आप कार के स्पेलिंग लिख लोगे, C A R, C A R car, फिर पेन, पेन, पेन के स्पेलिंग लिखो, P E N pen, T E R ter, carpenter. पहले कार के स्पेलिंग लिखे, फिर पेन के, P E N pen, T E R ter, carpenter. ठीक है, अब ये किसकी पिक्चर है? ये तो सबको पता होगी, बैट की, बी ए टी बैट। ठीक है, ये क्या है? लॉयन करता है जो, है ना, L I O N lion. ये क्या है? डक, जो पानी में चलती है। डक के क्या स्पेलिंग होते हैं? D U C K duck. ये कौन है? नर्स, जो हॉस्पिटल में इलाज करती है मरीजों का। N U R S E nurse. ये क्या है? डॉग, जो भौंकता है, डी ओ जी डॉग।
आप, आपके घर पे भी डॉग होगा किसी के, है ना? अब ये देखो fun zone tick right the picture which are things जो चीज़ें थिंग्स हैं, ठीक है? उस पर आपने टिक करना है। जैसे ट्री क्या है? थिंग्स तो हमने यहाँ पे टिक का निशान लगा दिया। पर्सन थिंग नहीं है ना, इसलिए इस पे हमने क्रॉस कर दिया, ठीक है? अब बस बस भी थिंग्स है तो इसमें भी आप टिक कर दोगे। ये टेबल भी थिंग्स है, इसमें भी आप टिक कर दोगे। बैट भी थिंग्स है, इसमें भी आप टिक कर दोगे, ठीक है? अभी ये बुक ये बुक भी थिंग्स है, इसमें भी आप टिक कर दोगे। ये स्टिक भी थिंग्स है तो आप इसमें भी टिक कर दोगे, ठीक है बेटा? ये भी ऐसे करना, ये देखो ये बुक है तो यहाँ भी टिक कर दिया, ठीक है? और पर्सन में रॉन्ग करना है, ठीक है? ये आपने ऐसे करना है, इसकी मैं पिक्चर क्लिक करके दे दूंगी, फिर आप इसको कर लेना। ओके बेटा, ये हो गया आपका नेमिंग वर्ड, ठीक है? अभी एक ये लेसन आ गया, छोटा सा लेसन है, ये भी करवा देती हूँ आपको। नेमिंग वर्ड तो वो हो गए जो कॉमन थे, जैसे पर्सन, जैसे डॉक्टर, नर्स, माउंटेन, है ना, ये namingwords जो हो गए कॉमन थे, जो carpenter, bus, tree, policeman, special name तो नहीं था ना किसी का। अब आ गया स्पेशल नेम। पहले हमने नेमिंग वर्ड पढ़ा था ना, ये आ गया स्पेशल नेम। इसमें भी डेट डाल लो, फोर, फोर मई 2021, और डे कौन सा आज? ट्यूसडे। अब ये देखो स्पेशल नेम क्या होता है, जो खास नेम होता है किसी का, ठीक है, किसी का नाम, जैसे आपका क्या नेम है, जैसे आयान हो गया, लक्षित हो गया, ठीक है, और, अ, कनिष्का हो गई, है ना, अनन्या हो गई, ये सब क्या है, सानवी हो गई, ये सब क्या है, नेम, स्पेशल नेम है, है ना। किसी जगह का स्पेशल नेम हो गया, जैसे दिल्ली हो गया, कैलकाटा हो गया, ये सब क्या है, स्पेशल नेम है, ठीक है। ऐसे ही जैसे पेड़, पेड़ के नेम हो गए, जैसे नीम, नीम का पेड़ खास हो गया ना, नीम का पेड़, बरगद का पेड़, तो ये भी क्या है, स्पेशल नेम है, ठीक है। अब ये देखो मैं समझाती हूँ आपको। लुक एट this picture, जैसे ये क्या है, बॉय है, बॉय तो namingwords हो गया ना एक, तो इसका नेम क्या है? अभी, तो ये क्या हो गया? स्पेशल नेम। अभी क्या हो गया? स्पेशल नेम, ठीक है। अब ये क्या है? ये गर्ल है, ये कॉमन नेम हो गया, गर्ल तो कोई भी होती है, है ना, namingwords. आरोही, आरोही क्या हो गया? स्पेशल नेम, ये स्पेशल नेम है, ठीक है। अब जैसे ये क्या है? कैट है, कैट ये हमें पता है कि कैट है, ये क्या हो गया? कॉमन नेम है, ठीक है, namingwords है। और लेकिन इसका नेम क्या रखा हुआ है? किटी, स्पेशल नेम रखा ना किटी, ठीक है। जैसे आपके घर में डॉग है, आपने डॉग का नाम भी रखा होगा कुछ, है ना। डॉग तो कॉमन नेम हो गया, डॉग तो सबकी सब बहुत सारे होते हैं, लेकिन जो आपने डॉग का नाम रखा होगा तो वही आप रखोगे ना। जैसे किसी ने टॉमी रखा होता है, किसी ने सैमी रखा होता है, किसी ने चार्ली रखा होता है, ये क्या हो गए? स्पेशल नेम, ठीक है। अब देखो boy and girl are common name. अभी मैंने आपको बताया कि ये जो बॉय है और गर्ल है ये कॉमन नेम है, बॉय गर्ल तो बहुत सारे होते हैं, लेकिन जो इनको नाम दिए गए हैं वो स्पेशल है। जैसे इसको क्या नाम दिया है? अभी, इसको आरोही, इसको किटी, ये हो गए स्पेशल नेम। इसमें सारा यही बताया गया है, ठीक है। अब आगे आ गया, जैसे ये देखो इसमें इजी वे से सिखाया हुआ, जैसे ये क्या है? Common name, boy girl cat, जो मैंने आपको बताया, बॉय कोई भी हो सकता है, गर्ल कोई भी हो सकती है, कैट कोई भी हो सकती है, लेकिन जो स्पेशल नेम होते हैं वो कौन से होते हैं? अभी, आरोही, किटी, है ना। जैसे आयान क्या है? स्पेशल नेम है। सानवी क्या है? स्पेशल नेम है। आपकी मम्मा का जो नेम होगा वो भी स्पेशल नेम होगा, है ना। आपके पापा का जो नेम होगा वो भी स्पेशल नेम होगा। आपके ब्रदर का जो नेम होगा वो भी स्पेशल होगा, है ना। ये कनिष्का क्या है? ये भी स्पेशल नेम है, ठीक है। अब नेक्स्ट ये आपने खुद करना है। इसमें लिखा है राइट your name, अपना नेम लिखना है। जैसे मैंने यहाँ लिख दिया आयान, अभी मुझे आयान ही याद आ रहा था तो मैंने आयान लिख दिया। Write your teacher name, teacher name लिख देंगे आप। मैंने अपना नेम लिख दिया क्योंकि मैं आपकी मैम हूँ ना, इसीलिए मिस मीनू, ठीक है। Write the name of your school, जिस स्कूल में आप जाते हो, कौन से स्कूल में जाते हो आप? The Oakwood school. School नीचे लिख लेना, स्पेस नहीं मिलेगा तो।
ठीक है, हम नेक्स्ट पेज देखो। Colour the box that contain special name. आपने उसमें कलर करना है जो कि जो स्पेशल नेम हो। जैसे इंग्लिश, इंग्लिश क्या है? सब्जेक्ट का नाम है, ये भी क्या है? स्पेशल नेम। देखो मैं इसको कलर करना है आपने, ठीक है। मैंने यहाँ लिख दिया कलर, जिसमें मैं कलर लिखूंगी उसको आप कलर करेंगे। जैसे स्कूल, स्कूल तो बहुत सारे होते हैं, तो ये क्या होगा? कॉमन नेम, इसको हम कलर नहीं करेंगे। बुक, बुक तो बहुत सारी होती हैं, तो बुक, इसीलिए इसको, ये भी कॉमन नेम हो गया, इसको भी हम कलर नहीं करेंगे। मंडे, मंडे स्पेशल नेम है ना, इसको भी हम कलर कर देंगे, C O L O U R. Colour करना आप कोई भी कलर कर सकते हो, ठीक है। इसमें बताया नहीं हुआ कि कौन सा कलर करना है। इंडिया, भारत, ये भी स्पेशल नेम है, तो इसको भी आप कलर कर दोगे, ठीक है। C O L O U R, colour it, ठीक है। इनको कलर करना है आपने, मैंने जो कलर कलर लिखे हैं। अब आ गया circle the special name of the following. आपने देखना है कि स्पेशल नेम कौन सा है। My uncle lives in Gujarat, तो गुजरात क्या है? स्पेशल नेम, तो इसको आप सर्कल कर दोगे, ठीक है। My sister name is Pari, मतलब मेरी बहन का नाम परी है, तो परी आप स्पेशल नेम है, इसीलिए ये सर्कल कर देंगे। I like go to India Gate, India Gate, मुझे इंडिया गेट जाना अच्छा लगता है, तो इंडिया गेट क्या है? स्पेशल नेम, तो इसको हम सर्कल कर देंगे। My dog name is Jack, मेरे डॉग का नेम जैक है। जैसे मैंने आपको बताया कि आपने भी अपने डॉग का नेम रखा होगा, वो स्पेशल नेम होता है, जैक स्पेशल नेम है। The first month of the year is January, जो पहला महीना होता है साल का कौन सा होता है? जनवरी, तो जनवरी भी स्पेशल नेम हो गया, ठीक है। और ये इसका मीनिंग था मेरे अंकल गुजरात में रहते हैं, तो गुजरात भी स्पेशल नेम हो गया, ठीक है। इसमें भी यही करना है, circle the special name and filling the blanks. I saw Red Fort, मैंने लाल किला देखा, तो ला रेड फोर्ट मतलब लाल किला, लाल किला कहाँ पे है? दिल्ली में। तो आपने यहाँ भर देना है, यहाँ फिल कर देना, जो आपने सर्कल किया होगा ना यहाँ फिल कर देंगे रेड फोर्ट, ठीक है। अब आ गया is the special name of the building, मतलब ये रेड फोर्ट है ना, इसका नेम है रेड फोर्ट, मतलब लाल किला। अब आ गया Ganga is a holy river, Ganga एक पवित्र नदी है, ठीक है। तो आप गंगा, गंगा नाम है ना नदी का, तो इसीलिए इसको सर्कल कर देंगे और गंगा को यहाँ आपने फिल कर देना है। इसमें यही बताया कि गंगा एक स्पेशल नेम है नदी का, ठीक है।
गंगा ये, ठीक है, जो हरिद्वार में बहती है उसको कहते हैं हम गंगा। जैसे Mister Sharma is a teacher, जैसे टीचर का नाम क्या है? मिस्टर शर्मा। तो मिस्टर शर्मा को आप सर्कल कर दोगे और यहाँ पे आप लिख दोगे मिस्टर शर्मा, ठीक है। आज का काम इतना ही, ठीक है बेटा। Okay, have a nice day.